नमस्कार नाशनल इंडे नियूज में आपका स्वागत है मैं हूँ फरजाना श्रीला दिक्षित के दिल्ली पुर्देश अध्यक्ष बनाये जाने के बाद कॉंग्रेस कारेकरताओं में उच्षा का माहोल है श्रीला दिक्षित इससे पहले भी मुख्य मंत्री का पड़ तीन भार समाज चुकी है इस पर कॉंग्रेस के नेता मंगत राम सिंगल का क्या कहना है आए सुनाते हैं आपको बता दे कि दिल्ली की पूर्व मुख्य मंत्री और आजय माकन की जगह लेने वाली कॉंग्रेस की परदेश अध्यक्ष श्रीला दिक्षित दिल्ली की परदेश अध्यक्ष बन चुकी है वहदेश की पहली महीला मुख्य मंत्री है जिन्होंने लगातार तीन बार मुख्य मंत्री पद संभाला इनको 17 दिसंबर 2008 में लगातार तीसरी बार दिल्ली विधान सभा के लिए चुना गया था इन्हें राजनीतिक में प्रशाशन और संसद्य कार्यों का अच्छा नुभाव है यही नहीं इन्होंने महीलाओं को समाज में बराबरी का इस्तर दिलाने के अभियानों में अच्छा नैत्रित्व रहा है शिलादेश जी जी को दिल्ली परदेश का दक्ष बना गया है क्योंकि यह बहुत तजर्वेकार हैं 15 साल मुख्यमंत्री रही है परदेश प्रेश प्रेशन भी रही है फिर इनका सब के साथ आलमेद है कोई गुरूब बाजी में बना के नहीं चलती है और जब जिस कि हमेशा यह आगी बढ़ती है विजय होती है तो क्या रण नेतिया रहेंगे इनके साथ कैसे लोग कंदे से कंदर मिला नहीं हर आदम को साथ लेके चलेंगे को छोटा हो बड़ा हो हर नेता को हर वरकर को साथ लेके चलेंगी और कांगरिस को मजबूत करेंगे जो पराने अब आदमी की वह पहले वाली बात तो रही नहीं है अब तो जो हवा थी मैं समझता हूं बदल गी है और मिडल में तो बिलकुल ही निकल गया आम आदमी से जो चोटे जोगी जोपडी में लोग है उनसे बात करेंगे क्योंकि जो शीला टिक्सित ने दिया है जोगी जोपड़ काम किया है तो शीला जी के आने के बाद उनके लिए उनको ज़्यादा सुईधायें देगे कॉंग्रेस नेता मंगत राम सिंगल का कहना है कि सीला दिक्षित काफी तज्जूर बेकार है जिसके चलते उन्हें दिली परदेश अध्यक्ष बनाया गया और जिस पाटी में ग्रूप बाजी नहीं होती वो पाटी हमेशा सफलता की ओर बढ़ता है यहीं नहीं हमारे समवादाता के पूछने पर कॉंग्रेस नेता मंगत राम सिंगल का कहना है कि चाहे छोटा हो या बड़ा हम हर नेता को साथ लेकर चलेंगे आज के लिए बसितना ही देखते रहें नैशनल इंगे रिउस